नए वर्ष के दूसरे दिन 2 जनवरी की रात तीन से साढ़े तीन बजे के दरमियान काटोल पुलिस स्टेशन के तहत आने वाली ईसापुर घोवट गेट की जिनिंग फैक्ट्री के पास पिकअप बोलेरो का संतुलन बिगड़ने से पिकअप बोलेरो पेड़ से टकराई। यह पिकअप मोहपा से ईसापुर मार्ग अम्बाड़ा संतरा तोड़िए के 11 मजदूरों को उनके अपने गांव काटोल तहसील के ग्राम अम्बाड़ा पहुंचाने जा रही थी। पिक जैसे ही ईसापुर के पास पहुंची तभी वाहन का संतुलन बिगड़ने से पिकअप सीधे पेड़ पर जाकर धमकी, जिसमें पिकअप में सवार सभी 11 मजदूर गंभीर घायल हुए, जिनमें तीन महिला मजदूर मनीषा सलाम, मंजूरा उइके, कला परतेती की घटनास्थल पर ही मृत्यु हुई तथा मंजुला धुर्वे की nagpur जाते समय मौत हुई एवं अन्य वृंदा दुधकावले, चैताली सलाम, कलावंता पेंदाम, लक्ष्मी तायड़े, येनु दुधकवले, यह सभी रहने वाले अम्बाड़ा, वही चालक तथा क्लीनर दोनों भी मोहपा निवासी रहकर उनको भी nagpur रवाना किया गया। जो आकाश बतासे, विशांत बोंद्रे, सात मजदूर गंभीर घायलों को nagpur के शासकीय अस्पताल में भर्ती किया गया। यह घटना घटते ही काटोल क्षेत्र का वातावरण शोकाकुल हो गया। सभी घायलों तथा मृतकों को काटोल ग्रामीण अस्पताल लाया गया। यहाँ के डॉक्टर नर्सों द्वारा उपचार कर गंभीर घायलों को nagpur रेफर किया गया। चार महिला मजदूरों की मौत की घटना क्षेत्र में फैलते ही सैकड़ों लोग काटोल ग्रामीण अस्पताल पहुंचे। लोगों का जमावड़ा, परिवारजनों की भीड़, दुखपूर्ण वातावरण दिखाई दिया। घटना की जानकारी मिलते ही काटोल के थानेदार महादेव आचेरकर व सहायक निरीक्षक मनोज चौधरी द्वारा घटनास्थल पहुंचकर पंचनामा कर आगे की जांच की जा रही है। INBCN NEWS के लिए काटोल से संवाददाता की रिपोर्ट।